तो ये जो बजट आया है, इस बजट का इन चुनाव पर आपको क्या लगता है कोई प्रभाव पड़ेगा?
कुछ खास नहीं, क्योंकि ये बजट जो है अब एक इवेंट हो गया है। डेढ़ दो घंटे का भाषण होगा, कुछ चर्चाएँ होंगी, विरोध करेंगे, विपक्ष लेंगे, लेकिन जो लोगों की ज़िंदगी का स्तर है, जो उनके आम जीवन में जो उनको दिक्कतें पेश होती हैं, उसमें बहुत ज़्यादा राहत उनको मिली ऐसा मुझे लगता नहीं है। इसलिए इसका कोई बहुत ज़्यादा फर्क पड़ने वाला नहीं है। लोग सब जानते हैं वोट किसको देनी है और 10 मार्च को परिणाम आ ही जाएँगे। और मुझे लगता है जो पाँच राज्यों में चुनाव आ रहे हैं उसमें भारतीय जनता पार्टी को उनकी ज़मीन खिसकेगी, चाहे वो उत्तराखंड हो चाहे वो उत्तर प्रदेश हो, और कांग्रेस को फायदा मिलेगा गोवा में, मणिपुर में, उत्तराखंड में हम लोग सरकार बना पाएंगे।
सर, एक जब बजट की आलोचना विपक्ष की तरफ से की जा रही है तो सत्ता पक्ष की तरफ से कहा जा रहा है कि साहब ये पूछना चाहिए पलटकर विपक्ष से कि अगर आप होते और ये सदी की सबसे बड़ी महामारी वाली आपदा से देश गुजर रहा होता तो फिर आप क्या कर देते? और
मैं बताता हूं मैं क्या नहीं करता।
जी।
इन्होंने हेल्थ का बजट कम कर दिया, कृषि का बजट कम हुआ है, नरेगा का बजट कम हुआ है। मैं, हम ये कोशिश करते हैं, अगर मुझे मौका मिलता तो बाकी चीजें हम बात दो चार साल के बाद भी कर सकते हैं। <clears throat> आज जरूरत ये थी कि जो लोग गरीबी से जूझ रहे हैं, जो लोग मजदूरी कर रहे हैं, जो दो बीघे किसान में खेती कर रहा है, उसकी मदद के लिए हम क्या कर सकते हैं। मैं कृषि के उपकरण पर जीएसटी नहीं लगाता, मैं एमएसपी के लिए जो हमने दो लाख छिहत्तर हजार करोड़ रुपए खर्च किया उसको बढ़ाता, मैं गृहिणियों की जेब में पैसा डालता ताकि वो महंगाई से अपना सामना कर सकें।
ठीक है,
कोशिश, इंटेंशन होती है। देखिए आप बजट तो ऐसा है, आंकड़े हैं, आप ऐसे पढ़ लीजिए वैसे पढ़ लीजिए उसको, लेकिन आपकी इंटेंशन क्या है, आप, आप आउटरीच किसको कर रहे हैं, आप मरहम किस पर लगाना चाहते हैं, आप बड़े-बड़े उद्योगपतियों का लाखों करोड़ कर्जा माफ करना चाहते हैं या आप किसानों को कर्जा माफ करना चाहते हैं। ये नीति निर्माण तो पार्टी के अंदर होता है, सरकार के अंदर होता है। हम लोग ये चाहते थे कि इस बजट से बहुत कुछ किया जा सकता था, मुझे लगता है उस उम्मीद पर पूरा नहीं उतरा है।
जी, तो मतलब Sachin Pilot साहब ठीक ठीक लगाने के मूड में है नहीं विपक्ष, बजट को नंबर देने वाली स्थिति में।
क्या नहीं, नंबर मैं देने वाला कौन होता हूं, तो पब्लिक नंबर देगी जब चुनाव का समय आएगा।
हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया ABP news के इस मंच पर आने के लिए।
Thank you, thank you.
तो विपक्ष का रवैया आपने देखा, Sachin Pilot कल से जो बात विपक्ष की तरफ से कहा जा रहा है कि 10 में से 0 सिफर, कुल मिलाकर उसी लाइन पर अभी भी विपक्ष बना हुआ है, कहीं कोई मोलभाव करने के मूड में लग नहीं रहा है।
ABP news आपको रखे आगे।